हाय फ्रेंड, आप सभी कैसे हैं? I hope आप सब अच्छे होंगे। तो जैसा कि आज हम लोग बात करते हैं फेसबुक के फॉलो फीचर की, कैसे अपने फेसबुक पे फॉलो का पेज बटन ऑप्शन ओपन हो, फॉलो का ऑप्शन आए। जैसे कि हम लोग बिना देर किए चलते हैं पहले फेसबुक पर, अपने फेसबुक को ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद हमें ऊपर बाई दाईं तरफ दिख रहे हैं थ्री डॉट्स पर क्लिक करना है और क्लिक करने के बाद अपने प्रोफाइल को ओपन करने कर लेना है। ऊपर सी योर प्रोफाइल, इसको ओपन करना है। अब हमें चेक करना चाहिए कि हमारा फेसबुक दूसरे के फेसबुक में किस तरह से ओपन होता है, उस पर फॉलो का ऑप्शन आता है या नहीं। तो थ्री डॉट पर क्लिक करना है, ऊपर जो दाईं तरफ दिख रहा है इसको कर लेना है। यहाँ पर ओपन करने के बाद देखिए चौथे नंबर पर दिख रहा है view as, view as, view as को हमें क्लिक करना है और देखना है। देखिए जैसे कि दोस्तों दिख रहा है यहाँ पर ऐड फ्रेंड का ऑप्शन इनेबल है, यहाँ पर फॉलो नहीं दिखा रहा है। तो चलिए हमें यहाँ फॉलो का ऑप्शन इनेबल करना है ताकि ये ऐड फ्रेंड हट के यहाँ फॉलो शो करे। और चलिए बैक चलते हैं। अब हमें सबसे पहले क्या करना है, अपने फेसबुक को ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद हमें ऊपर दाईं तरफ थ्री डॉट पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद स्क्रॉल करना है, नीचे चले जाना है और सबसे नीचे देखिए settings and privacy, settings and privacy पर क्लिक करना है। फिर सबसे ऊपर आइए, ऊपर सेटिंग्स को क्लिक करना है। सेटिंग्स ओपन होने के बाद हमें स्क्रॉल करते जाना है और नीचे आना है प्राइवेसी सेटिंग्स पर। प्राइवेसी सेटिंग्स पर क्लिक करना है, इसको स्क्रॉल करना है। स्क्रॉल करने के बाद who how people can find and contact you, और यहाँ पे दिखा रहा है who can send your friend request, दिखा रहा है कि नहीं? देखिए अब इसको हमें ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद इसे फ्रेंड ऑफ फ्रेंड पे करना है, एवरीवन से हटा के फ्रेंड ऑफ फ्रेंड पे कर दीजिए। और फिर बैक चला जाना है, हमको बैक जाना है। उसके बाद एक ऑप्शन हमें और इनेबल करना है, और थ्री डॉट पे जाके नीचे स्क्रॉल करके सेटिंग्स को, प्राइवेसी सेटिंग्स को ओपन करना है।
उसके बाद हम सेटिंग्स को ओपन करेंगे, फिर नीचे आ जाएंगे, स्क्रॉल करके नीचे आना है। नीचे देखिए प्रोफाइल एंड टैगिंग के नीचे दिखा है पब्लिक पोस्ट, पब्लिक पोस्ट को इनेबल करना है, इसको ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद देखिए ऊपर लिखा है public post who can follow me, इसको पब्लिक ही रहने देना है। फिर नीचे आना है, देखिए who can see your follower and your timeline, इसको पब्लिक कर देना है। और नीचे आइए, देखिए पब्लिक पोस्ट कमेंट्स, इसको भी पब्लिक करना है। और फिर नीचे आना है पब्लिक पोस्ट नोटिफिकेशन को एवरीवन करना है। फिर नीचे देखिए पब्लिक प्रोफाइल इंफॉर्मेशन, इसको भी पब्लिक ही कर देना है। अब बैक जाना है, बैक जाने के बाद फिर से थ्री डॉट पर क्लिक करना है, अपने सी योर प्रोफाइल को क्लिक करना है और फिर थ्री डॉट पर जा करके क्लिक करिए। देखिए व्यू एज पर क्लिक करके चेक करना है हमें कि अपना प्रोफाइल किस तरह से अब शो कर रहा है। तो चलिए देखते हैं। हाँ, तो फाइनली गाइस अब हमारा प्रोफाइल चेंज हो चुका है। यहाँ पर फॉलो का ऑप्शन शो कर रहा है, जैसा कि आप देख पा रहे हैं। अभी इससे पहले फ्रेंड का, ऐड फ्रेंड का ऑप्शन शो कर रहा था, लेकिन अब फॉलो का ऑप्शन शो कर रहा है। जैसा कि देख रहे हैं, मैंने इसी तरह से करके फॉलो का ऑप्शन इनेबल करके फॉलोड बाई एक हज़ार एक सौ उनतीस वन के प्लस के फॉलोअर्स गेन किए हैं। आप भी कर सकते हैं जल्दी से, आप भी सेटिंग्स।